हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग हमेशा की तरह स्वस्थ और मस्त हैं। दोस्तों, आ, आप में से जो लोग CBSE BOARD का 2024 का BOARD EXAMS देने वाले हैं उनके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा, उसमें लिखा था कि CBSE BOARD EXAMS 2024 में यही आएगा। बेसिकली दोस्तों, CBSE BOARD ने एक बेसिकली टोटल तीन सैंपल पेपर्स इशू किए हैं और उसमें ये क्लियरली मेंशन किया गया है कि जो जो GEOGRAPHY के मैप से जो क्वेश्चंस आएंगे, जिस तरह के क्वेश्चन पहले आते थे प्रीवियस ईयर्स में, उससे अलग तरह के क्वेश्चंस आएंगे, राइट। आइए देखते हैं कैसे। देखिए, सबसे पहले तो हम ये अपडेट देख लेते हैं। देखिए, CBSE ने दो बेसिकली दो बार आ, ये जो प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर्स हैं इस, इसका तो एक सेट इशू किया है और ये है अपना class 10 सेशन 23-24 के लिए, यानी आपका जो मार्च 7 2024 को आप लोगों का जो बोर्ड का एग्जाम है sst का, उसके लिए। और दूसरा देखिए, CBSE ने फिर इशू किया है एडिशनल प्रैक्टिस क्वेश्चंस, ये भी है आपका class 10 23-24 के बोर्ड के लिए, राइट। तो आइए देखते हैं जो GEOGRAPHY से जो अब क्वेश्चन आएंगे मैप बेस्ड, वो किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे और पहले कैसे आ, पहले कैसे अलग तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो बेहतर यही होगा पहले देख लेते हैं कि यानी आज से पहले यानी पीवाईक्यूज में question paper map based questions कैसे आए हैं, एक नजर मारते हैं, तब ये बहुत अच्छे से क्लियर हो पाएगा कि जो प्रीवियस में क्वेश्चंस आए हैं मैप बेस्ड, वो इस साल जो क्वेश्चन पेपर्स आएंगे sst में मैप बेस्ड, वो कैसे अलग होंगे। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि पहले कैसे क्वेश्चन पेपर्स आते थे, राइट। देखिए, अगर आप नजर मारें तो देखिए ये ये मैप बेस्ड क्वेश्चंस है, उसमें भी GEOGRAPHY में देखिए ये टू मार्क्स अपना हिस्ट्री का है और थ्री मार्क्स अपना GEOGRAPHY का है। ये देखिए थ्री मार्क्स GEOGRAPHY का। पहले GEOGRAPHY में किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं आप ध्यान से देखिए पढ़ करके। लिखा है कि on the same outline map of India, एक ही मैप मिलता है जिसमें हमें हिस्ट्री और GEOGRAPHY दोनों करनी होती है। क्या करा है, मैप ऑफ इंडिया लोकेट, आप टर्म को ध्यान दीजिए, locate and label any three, चार आएगा, चार में से एनी थ्री हमें लोकेट एंड लेबल करना होगा जो तीन, तीन नंबर का होगा। देखिए डायरेक्ट दिया है, Hirakud dam, Tarapur atomic power station, Pune software technology park and Paradip seaport. इस तरीके से मैप में डायरेक्ट क्वेश्चंस आए हैं प्रीवियसली और उसमें राइट इस तरीके से डायरेक्ट आए हैं। लेकिन अब देखिए, अब इस, इस साल जो आपका आप लोगों का मार्च सेवन 2024 में जो बोर्ड का एग्जाम होने वाला है sst का, उसमें इस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे।
अब देखिए एक बार इंस्ट्रक्शन पढ़ते हैं। इंस्ट्रक्शन क्या है, आप जानते हैं 37 ए आपका हिस्ट्री का होता है और 37 बी जो होता है वो GEOGRAPHY का होता है। क्या लिखा है, on the same map of India, देखिए कि नोट करिए कि वर्डिंग क्या है, लोकेट एंड लेबल। तो आप कहोगे सर इसमें क्या फर्क है, उसमें भी प्रीवियस, इससे पहले भी तो लोकेट एंड लेबल का ही आता था, फर्क यहां पे है, ध्यान दीजिए। अभी आपने देखा उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आया है, जैसे पैरादीप, पैरादीप सी पोर्ट, आपको केवल आइडेंटिफाई करके लोकेट एंड लेबल करना था, लेकिन अब देखिए इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आया। कैसे क्वेश्चन आया है देखिए, किस तरह का क्वेश्चन आया आप देखिए, इसमें क्या लिखा है, a dam built on the river Sutlej. अब यहां पे डायरेक्ट ये, ये नहीं बोला गया कि भाखरा नांगल डैम, इसमें क्या लिखा, a dam built on Sutlej river, right. तो आपको पहले आइडेंटिफाई करना है, फिर लोकेट करना है और लेबल करना है, राइट। इसी तरीके से और क्या क्वेश्चन, अब आप लोग जानते हैं हमारा जो रिवर, रिवर सतलुज पे कौन सा डैम है, भाखरा नंगल। और भाखरा नंगल डैम हमारा कहां पे है, भाखरा नंगल डैम हमारा ये देखिए, ये हिमाचल प्रदेश है और हमारा पंजाब है, राइट। हिमाचल प्रदेश और पंजाब, ये वाला एरिया अगर आप आइडेंटिफाई करें, ये वाला एरिया, ठीक है, यहीं पे है भाखरा नंगल डैम जो सतलुज रिवर पे, ये हमारा रहा भाखरा नंगल डैम। भाखरा नंगल डैम के लिए मैं भाखरा नंगल डैम, राइट, और ये सतलुज रिवर पे। इसी तरीके से और क्या क्वेश्चन आ सकता है, मतलब अब डायरेक्ट क्वेश्चन है अगर दूसरा क्वेश्चन क्या आ सकता है, a dam which is located on Chenab river, right. तो चिनाब रिवर किस डैम पे, चिनाब, चिनाब रिवर पे कौन सा डैम लोकेटेड है, चिनाब रिवर पे कौन सा डैम लोकेटेड है, चिनाब रिवर पे है अपना सलाल, जो कि जम्मू और कश्मीर में है। तो इसी तरीके का एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को दे रहा हूं, जिसे आप कमेंट बॉक्स में, अ, कमेंट करके आंसर बताना है और खुद लोकेट और लेबल करना है आपको, एंड, अ, उसको फिर, अ, आप उसको अपनी बुक में जो मैप दिया गया उससे आप मैच कर लेना। और आपका क्वेश्चन है ये कि हीराकुड डैम, हीराकुड डैम है, राइट। हालांकि मैंने अब डैम ही पहले बोल दिया, तो इस क्वेश्चन को हम लोग अब बदलेंगे और क्वेश्चन इस तरीके से आएगा कि a dam, a dam located on the Chambal river. तो इसका आंसर, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे और इसे मैप में लो-, अ, लोकेट करके खुद चेक करेंगे आप, राइट। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, a software technology park in northern India. देखिए जहां तक सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क की नॉर्दर्न इंडिया में आप लोग जानते हैं टोटल 8 जो हमारे सिलेबस में आ रहा है, टोटल 8 सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स हैं और नॉर्थ इंडिया में केवल एक है, वो भी नोएडा में, यूपी में, राइट। तो ये कहां पे होगा, ये देखिए आपका दिल्ली है, दिल्ली के पास में देखिए ये रहा नोएडा यूपी, राइट। ये हो गया हमारा सॉफ्ट नोएडा, इसे बोलते हैं Noida, Noida software technology park, right. तो डायरेक्ट नहीं दिया कि नोएडा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क को आप लोकेट करो, तो इस तरीके से क्वेश्चंस आएंगे। तो एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, या चलो इसी तरीके दूसरा क्वेश्चन क्या हो सकता है, दूसरा क्वेश्चन इस तरीके से हो सकता है, a software technology park in Gujarat, इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। तो गुजरात में कौन सा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है? गुजरात में हमारा गांधीनगर। तो यह, ये इसको हम कैसे लोकेट करेंगे, ये देखिए हमारा रहा गुजरात, ये हमारा स्टेट ऑफ गुजरात है, ये हमारा स्टेट ऑफ गुजरात है, राइट। तो अब देखिए स्टेट ऑफ गुजरात में कौन सा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है, ये हमारा गांधीनगर, राइट। तो ये हो गया हमारा गांधीनगर, ठीक है। अब मैं एक क्वेश्चन आप लोगों को दे रहा हूं कि a software technology park in the state of Kerala, आप इसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और इसका आंसर बताएं और खुद इसे लोकेट लेवल करके अपने बुक से इसे मैच कर लें, आपको पता चल जाएगा आपकी तैयारी का लेवल क्या है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा southern most port on the east coast, right. अब देखिए आप लोग जानते हैं कि जितने पोर्ट्स हैं हमारे, ये ईस्टर्न कोस्ट के पोर्ट हैं और ये वेस्टर्न कोस्ट के पोर्ट हैं, राइट। तो इसमें क्वेश्चन में क्या बोला है कि southern most port on the east coast, right. तो ईस्ट कोस्ट पे सदर्न मोस्ट, अब देखो डायरेक्ट क्वेश्चन, डायरेक्ट नहीं बोला कि आप लोकेट और लेवल करिए तूतीकोरन को, क्योंकि सदर्न मोस्ट, सदर्न मोस्ट और ईस्ट वाला, तो ईस्ट वाला ये रहा और सदर्न मोस्ट अपना ये रहा, जिसका आंसर होगा तूतीकोरिन। और तूतीकोरिन सदर्न मोस्ट पोर्ट हमारा, तूतीकोरिन सदर्न मोस्ट पोर्ट हमारा ये रहा, ठीक है। तूतीकोरिन को लिए मैं केवल, अ, टी लिख दे रहा हूं, और जो कि हमारा तमिलनाडु में है। तो इसी तरीके से क्वेश्चंस आएंगे, इनडायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे। अब जैसे एक क्वेश्चन और क्या आ सकता है, locate and label the southern most western port, यानी वेस्टर्न कोस्ट पे सदर्न मोस्ट पोर्ट कौन सा है, तो आप लोग जानते हैं कौन सा है, वो है हमारा कोची। और कोची जो कि केरला में है, और ये रहा हमारा कोची, कोची पोर्ट हमारा ये रहा, राइट। कोची के लिए मैं केवल, अ, के लिख दे रहा हूं। इसी तरीके से, इसी तरीके से एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को दे रहा हूं सो that आप, आप लोग अपनी तैयारी का अंदाजा लगा सकें और टाइम रहते करेक्टिव एक्शन ले सकें। और ये होगा deepest landlocked port, deepest land locked port of India. ये आपका क्वेश्चन हो गया। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आस-, इसका आंसर जरूर दें। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन हमारा चार है, चार में से तीन ही करना है, लेकिन हम चारों प्रैक्टिस कर ले रहे हैं। A nuclear power plant in the state of Maharashtra, आप लोग जानते हैं कि हमारे बुक में जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं वो आ, केवल चार ही न्यूक्लियर पावर प्लांट्स आ रहे हैं, राइट। तो जो महाराष्ट्र में है उसका का उसका नाम क्या है? उसका नाम है तारापुर, और उसकी लोकेशन क्या है ये देखिए, ये रहा हमारा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में जो हमारा Tarapur, Tarapur nuclear power plant है, मैं केवल टी लिख रहा हूं। महाराष्ट्र का कौन सा न्यूक्लियर पावर प्लांट हो गया? तारापुर। देखो डायरेक्ट नहीं दिया कि locate and label Tarapur nuclear power plant, right. इसी तरीके से एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को दे रहा हूं कि a nuclear power plant, a nuclear power plant in the state of Uttar Pradesh. Comment box में इसका आंसर जरूर दें एंड लोकेट लेबल करके इसे मैच करें और पता करें कि आपकी तैयारी का लेवल क्या है। चलिए आगे मूव करते हैं और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, राइट। ये, ये जो एक चीज फिर से आपको को बताना चाह रहा हूं, ये CBSE BOARD ने जो प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर दिया है मैंने ठीक उसी को लिया है, ये कहीं बाहर का नहीं है। तो ज, ज, मतलब 99% पॉसिबिलिटी यही है कि इसी तरीके के क्वेश्चन आएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएंगे, राइट। तो इसी बात को ध्यान में रख करके आप लोग अपनी तैयारी करिए। चलिए टोटल तीन सेट था लेकिन मैंने केवल दो सेट लिया है, एक तो हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया, आइए दूसरा सेट देख लेते हैं, है ना। तो जब तैयारी करते समय जो मैप बेस्ड क्वेश्चन है उनकी लोकेशन और लेबलिंग तो आएगी ही आएगी, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए भी आ सकता है, तो इस चीज को ध्यान में रखकर आप लोग तैयारी करिए, है ना। चलिए आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। अब देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आया, a software technology park in Maharashtra, right. Maharashtra में दो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क हैं, एक पुणे है एक मुंबई है। आइए देख लेते हैं, ये देखिए ये रहा हमारा मुंबई, ये रहा हमारा मुंबई और ये रहा हमारा पुणे। मुंबई के लिए मैंने एम लिख दिया और पुणे के लिए मैंने पी लिख दिया, राइट। इसी तरीके का एक क्वेश्चन आ, मैं आप लोगों को देना चाहता हूं, आप लोग कमेंट बॉक्स में आ, कमेंट करके उसका आंसर जरूर जरूर बताएं और उसे लोकेट लेवल करके बुक से मिला लीजिए कि आपकी तैयारी का लेवल क्या है। और वो है a software technology park in Telangana, right. चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा a coal mine in Jharkhand. अब देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन दिया जा सकता था लेकिन डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं दे रही CBSE इस बार। इंस्टेड ऑफ राइटिंग कि आप बोकारो कोल माइंस को लोकेट करो, क्या दिया क्वेश्चन दिया है a coal mine in Jharkhand, right. इसी तरीके से देखो अब झारखंड में जो कोल माइन है, झारखंड में जो कोल माइन है उसका नाम क्या है? बोकारो। अब बोकारो कहां पे लोकेट करेंगे? ये देखिए आपका रहा बोकारो, ये रहा अपना बिहार, ये रहा अपना झारखंड, राइट। तो हमारा बोकारो कहां पे है? बोकारो हमारा रहा ये, हमारा बोकारो रहा ये, ये रहा बोकारो, बोकारो कोल माइंस। बोकारो के लिए मैं बी लिख रहा हूं। इसी तरीके से देखिए टोटल फोर कोल माइंस आ रहे हैं हमारे इस बार के CBSE BORD के एग्जाम में। तो इस तरीके से एक क्वेश्चन और हो सकता है, a coal mine located in the state of West Bengal, कौन सा होगा? रानीगंज, रानीगंज होगा। और आप लोग जानते हैं इस पे अक्षय कुमार की एक मूवी भी आई है, है ना। तो इसी तरीके से एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को दे रहा हूं और वो क्वेश्चन है A coal mine in the state of Tamil Nadu. Comment box में कमेंट करके इसका आंसर जरूर दें, राइट। देखिए अगर इसका आंसर देने की आप कोशिश करेंगे, जितने भी क्वेश्चन मैं दे रहा हूं अगर उसका आंसर देने की कोशिश करोगे, मैं आपको बोल रहा हूं आपकी तैयारी जरूर इंप्रूव होगी, क्योंकि नहीं आ, आ रहा होगा आपको तो आ रहा होगा तो आप देंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, अगर नहीं आ रहा है तो उसका आंसर आप सर्च करोगे तो कहीं ना कहीं आपकी तैयारी हो रही है। So please reply comment box में इसका आंसर जरूर दें। चलिए अगला क्वेश्चन हम लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा विच इज फोर्थ, क्या करा है? A sea port located in West Bengal. आप लोग जानते हैं वेस्ट बंगाल में दो सी पोर्ट है, एक हल्दिया है, एक कोलकाता है, राइट। तो डायरेक्ट हल्दिया कोलकाता नहीं दिया, इस तरीके से क्वेश्चन दे दिया। तो मैं एक क्वेश्चन आपको दे रहा हूं, वो क्वेश्चन ये होगा कि the oldest artificial sea port in India, इसका आंसर जरूर दें और पता करें कि आपकी तैयारी का लेवल क्या है, आप चेक करें, जरूर चेक करें, डेफिनेटली आपको फायदा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया हमारा, ये देखिए, the tallest dam in India. क्या बोल रहा है? The tallest dam in India, इसका आंसर क्या है? टेहरी, जो कि भागीरथी रिवर पे है। So instead of giving direct की टेहरी डैम को लोकेट और लेबल करो, क्या बोला इन्होंने? The tallest dam India. इसी तरीके से क्वेश्चन क्या आ सकता है? The largest dam in India. तो the largest dam in India कौन सा है? भाखरा नंगल। भाखरा नंगल जो सतलुज रिवर पे लोकेटेड है, राइट। तो इस तरीके से जो, जो भी आप लोग मैप का क्वेश्चन तैयार करें उसके जो स्पेसिफिक पॉइंट्स हैं उसको भी आप जरूर देखें, है ना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही एक और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much, keep learning and keep scoring full marks.